Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो निकाल रहा हूँ, देखिए छोटा स्टॉक लेकिन मोटा पैसा। लेकिन भाई पैसा इतना जबरदस्त है तो बात आती है खरीदे कब। इसीलिए मैं आपको हमेशा कहता हूँ भाई शेयर को अगर आप धमाके से पहले पकड़ लेते हो तो आपको मिलता है कम रिस्क में अच्छा रिटर्न। समझ रहे हो आप, क्योंकि जब धमाका होने वाला होता है उस टाइम पे जो वो मिनिमम है, लेकिन कब ऐसे टाइम पे किस तरीके से उसको समझे, कैसे उसको पकड़े, ये आप मेन क्वेश्चन हो जाता है कि रिस्क तो कम है ठीक है, लेकिन किस तरीके से उसको एनालाइज करें। इसीलिए लर्निंग इंपॉर्टेंट होती है, रिस्क मैनेजमेंट इंपॉर्टेंट होता है। पैसा सेकेंडरी चीज, पैसा कमाई जो है ना वो अलग चीज है, लेकिन सबसे पहले प्रोसेस, किस प्रोसेस के साथ आपको चलना है। अगर चीजें आपके अकॉर्डिंग नहीं चलती तो आपको कब निकलना है, ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। इनके ऊपर पहले फोकस करना चाहिए क्योंकि ये आपकी एग्जिस्टिंग कैपिटल को बचाते हैं। जब तक आपकी एग्जिस्टिंग कैपिटल सेव रहेगी, बची हुई रहेगी, तभी आप मार्केट में उसको बार-बार डिप्लॉय करके पैसा कमा सकते हो। समझ लो, ये डिप्लॉयमेंट, ये प्रोडक्शन डिप्लॉयमेंट मैं कहूंगा, ये आपको पैसा मार्केट में डिप्लॉय करना है और उसी पैसे से पैसा बनाना है, और तभी कम बना पाओगे जब आप पैसे को पहले जो आपका पैसा, खुद का पैसा है, उसको बचा पाओगे। तो Investment का मौका जरा देखते हैं कौन से शेयर की हम बात कर रहे हैं। KNR Construction Limited। Generally ये छोटे-छोटे शेयर्स की कोई बात नहीं करता, लेकिन ये शेयर मल्टी बैगर रिटर्न देते हैं। समझ रहे हो आप, मल्टी बैगर कई गुना रिटर्न डाउन द लाइन आप देखोगे, 1 साल, 2 साल, 3 साल, 5 पाँच पर्सपेक्टिव से तो बहुत ज्यादा पोटेंशियल छोटे शेयर्स में होता है। लेकिन पोटेंशियल के साथ साथ इन स्टॉक्स के साथ एक बहुत बड़ा रिस्क भी इन्वॉल्व होता है। इसीलिए आपको मैं कहता हूं कि यहाँ पे सबसे पहली प्रायोरिटी है रिस्क मैनेजमेंट की, और रिस्क मैनेजमेंट के की लर्निंग आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है। अगर आपने रिस्क को मैनेज कर लिया फिर तो क्या स्मॉल कैप, क्या मिड कैप, क्या लार्ज कैप, आपको पता है कितना आपका रिस्क है क्योंकि आप उसको कैलकुलेट करके चल रहे हो। मार्केट कैपिटलाइजेशन 3600 करोड़ का है और स्टॉक का फंडामेंटल इतना खतरनाक है कि हर 14 रुपए पे, हर 14 रुपीज पे आपको 1 रुपया कमा के ये दे रहा है। प्रॉफिट ग्रोथ पिछले 3 साल का एवरेज देखोगे तो 36% के आसपास है, यानी कि नंबर्स बहुत ही अच्छे, बहुत ही सुंदर हैं। पीजी रेशियो देखिए आप, और इस स्टॉक के सेल्स ग्रोथ को देखो पिछले 3 साल का एवरेज, वो भी 14 से 15% से रेवेन्यू ग्रोथ कर रहा है। अब आपको यार ये तो बहुत अच्छी बात है। KNR Construction यानी कि construction, engineering and infrastructure development activities का काम करता है, और पिछले कुछ टाइम में India is a developing country, कुछ भी हालत हो जाए डेवलपमेंट तो अभी रुकने से रही, थोड़ा स्लो हो सकती है लेकिन रुकने से रही, तो ये स्टॉक काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अब इस स्टॉक के रेवेन्यू को देखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि पिछले कुछ टाइम से रेवेन्यू कैसा रहा है। अब जब रेवेन्यू की बात आई है तो रेवेन्यू की ग्रोथ को आप देख सकते हो कि किस तरीके से 700-800 करोड़ से लगातार बढ़ते हुए ये 2500 करोड़ के आसपास तक जा चुका है। प्रॉफिटेबिलिटी आप देखिए बीच में डिप जरूर आया था ये, लेकिन उसके बाद तेजी करते करते 40-50 करोड़ से ये बढ़ के 350 करोड़ हो चुका है, यानी कि लगातार प्रॉफिटेबिलिटी इंक्रीज हो रही है, रेवेन्यू इंक्रीज हो रहा है, और वो भी खास करके 2000, आ, मैं कहूँगा यहाँ पे जो टाइम था 2012-13 के बाद तो और तेजी आपको देखने को मिल रही है। उसके बाद लगातार ग्रोथ बहुत ही बढ़िया इन नंबर्स इन नंबर्स के साथ साथ इन नंबर्स यहीं तक नहीं रहेंगे। जरा शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हैं। प्रमोटर की हिस्सेदारी पिछले कुछ क्वार्टर में फिक्स है, कोई चेंजेस नहीं है, लेकिन म्यूचुअल फंड वाले लगातार खरीदारी यहाँ पे करते हुए नजर आ रहे हैं। साथ के साथ रिटेल निवेशकों की अगर मैं होल्डिंग यहाँ पे देखूं तो देखिए चालीस हजार रिटेल निवेशक इन्वेस्टेड है, बहुत कम है, इनकी संख्या बहुत कम अभी के टाइम पे, लेकिन शेयर जब ऊपर भाग जाएगा फिर ये रिटेल निवेशक कहेंगे भैया अच्छा शेयर है, खरीद लो खरीद लो। लेकिन अभी के हिसाब से अगर देखा जाए तो क्या मौका है अपॉर्चुनिटी का, अगर है तो कितना रिस्क लेना चाहिए, किस हिसाब से Investment करनी चाहिए, जरा एक नज़र टेक्निकल चार्ट पे देखेंगे क्योंकि वो हमें बहुत कुछ बताता है। टेक्निकल चार्ट, अब इस स्टॉक को देखिए, जब पहली बार ये यहाँ से भागना स्टार्ट हुआ था 2014 में, तो 20 रुपये का शेयर 340 रुपये तक, 2014 से लेके 2018 की स्टार्टिंग यानी कि 2017 एंड, और ये टाइम फ्रेम जब मैं आपको बता रहा हूँ 20 रुपए का शेयर था, ये ऑलमोस्ट 9 नहीं 10 रुपए का शेयर था, बल्कि 2013, 2013 से 2017 कितना टाइम, 4 साल, और 4 साल में 10 रुपए से 350 रुपए, यानी कि अब आपको यार ये तो 35 गुना रिटर्न, 35 गुना समझ रहे हो आपने अगर 1000 रुपए भी लगाए होते तो सीधे सीधे 35,000, अगर आपने 1 लाख लगाए होते तो 35 लाख, वो भी 4 साल के अंदर। लेकिन इन बिटवीन कोई मेजर करेक्शन, ये मंथली चार्ट है तो एक मेजर करेक्शन आई, उसका रिजॉल्यूशन हुआ और फिर से भागा। लेकिन उसके बाद जरा देखिए सिचुएशन, आपको मजा आएगा देख के भाई हो क्या रहा है। उसके बाद ओवरऑल पिक्चर आप देखोगे तो यहाँ पे पूरी की पूरी करेक्शन चल रही है, लेकिन इस करेक्शन को तसल्ली से देखिए, इस करेक्शन को देखिए और इससे पहले की जो करेक्शन है उसको देखिए। मैं आपको 2010 के बाद की करेक्शन दिखा रहा हूँ जो कि 2014 तक चली थी, 3-4 साल, और ये 2018 से ये करेक्शन अभी चल रही है। क्या करेक्शन रिजॉल्व हो रही है? जरा देखिए, पुरानी करेक्शन को देखते हैं, समझते हैं। अब आपको कह रहे वाह, क्या करेक्शन रिजोल्यूशन के सिग्नल कहाँ से मिलते हैं? आरएसआई से। आरएसआई पे पिछला हाई पार हो तो आपको लगता है हाँ भाई करेक्शन भी रिजॉल्व हो रही है, जो कि यहाँ पे हमारा पार हुआ था, ये देख सकते हो अभी, और प्राइस भी बिल्कुल सिमिलर टाइम पे पार हुआ था और उसके बाद करेक्शन का रिजोल्यूशन। लेकिन अभी की करेक्शन आप देखोगे तो चल रही है, करेक्शन इन प्रोग्रेस है। क्या ये पार होने की कगार पे है? बिल्कुल डेफिनेटली, इसीलिए तो आपके लिए स्टॉक के लेके आए। और यहाँ पे पार होगी तो आपको फिर से मौका मिलेगा, तो थोड़ा सा इंतजार और करेक्शन होगी, पार पार होगी तो क्या मिलेगा? मौका।
अब अगर मैं स्टॉक की बात करूं तो अगर फरवरी मार्च की गिरावट नहीं आती तो इस स्टॉक में एक चीज़ें बहुत ही पॉजिटिव बनने लग गई थी, यानी कि हायर लो हायर हाई का स्ट्रक्चर बनता हुआ दिख रहा था, ऐसा लग रहा था भाई ब्रेकआउट होता हुआ दिखेगा। लेकिन सिचुएशन आ गई कोरोना वाली, शेयर में आई गिरावट, वही बेस जो पुराना था वन एटी के आसपास का जो कि लो बनाया था, उसने फिर से सपोर्ट का काम किया। और इस सपोर्ट के साथ साथ जरा देखिए, ध्यान से देखिए, सपोर्ट के साथ साथ आरएसआई ने भी बढ़िया सपोर्ट यहाँ पे दिया, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे। लेकिन अब, अब ऐसा लग रहा है बड़ी कैंडल बनने के बाद तीन महीने की छोटी कैंडल जो ये बनी है ये एक पॉजिटिविटी ला सकती है इस स्टॉक के अंदर। तो पॉजिटिविटी के लिए अभी हमको छोटे टाइम फ्रेम पे जाना होगा और उसको देख के समझना होगा, यानी कि छोटा टाइम फ्रेम हमारे पास क्या है, वीकली। वीकली में अगर मैं देखूं इस स्टॉक में तो करेक्शन अभी इन प्रोग्रेस है। अच्छी बात क्या है कि बुलिश क्रॉस बन चुका है, बुलिश क्रॉस बनने के बाद करेक्शन का रिजोल्यूशन वो ध्यान में आ रहा है। आप देखिए रैली, बढ़िया रैली, ये मान के चलिए ये जो बेस बना था दो सौ के आसपास, रैली आई। अभी का बेस क्या बन रहा है हमारा यहाँ पे ऑलमोस्ट दो सौ चालीस से लेके दो सौ तीस के आसपास का बेस बन रहा है, यानी कि जो ये रेंज है इसके नीचे आपका स्टॉप लॉस, बेस के नीचे स्टॉप लॉस। लेकिन करेक्शन का रिजोल्यूशन इंपॉर्टेंट है। क्या करेक्शन का रिजोल्यूशन हो रहा है, जरा सिंपली देखिए, प्राइस के हिसाब से देखोगे तो जो लाइन चल रही है वो तो पार हो गई है। क्या आरएसआई के हिसाब से भी मजबूती आ रही है? अब आप कहोगे हाँ यार आरएसआई पे भी मजबूती देखने को मिल रही है, लेकिन अब देखिए ये पूरी की पूरी चीजें पार हो रही है, तो आप अपनी टेस्ट पोजीशन बनाने के लिए तैयार हो। लेकिन अब थोड़ा सा और पॉजिटिविटी देखते हैं। बुलिश क्रॉस के बाद जो अच्छी बात मुझे लगी, बुलिश क्रॉस के बाद वाली करेक्शन है ये, तो बुलिश क्रॉस के बाद वाली करेक्शन कितनी इंपॉर्टेंट होती है आप सब जानते हो। और इस करेक्शंस में आपको एक और इंपॉर्टेंट बात दिखाता हूँ। देखिए बड़ी बड़ी कैंडल बनी, उसके बाद छोटी मोटी सेलिंग, अगर आप देखोगे सेलिंग वाले टाइम पे टावर बिल्कुल ही छोटे छोटे, यानी कि ये आप देखिए यहाँ पे तेजी आई थी, पूरे के पूरे लाल वीक्स आपको दिख रहे हैं, रेड वीक्स दिख रहे हैं, लेकिन रेड वीक्स में वॉल्यूम बिल्कुल खत्म, फिर से तेजी आई। तो मतलब जब वॉल्यूम नहीं है बिकवाली के टाइम पे तो ये करेक्शन जो है वो छोटी छोटी करेक्शन है जो कभी भी रिजॉल्व हो सकती है, फिर से वॉल्यूम बनता हुआ दिखे। आपने देखा वॉल्यूम बना, फिर क्या तेजी आई, फिर से करेक्शन इन प्रोग्रेस है। और आप पिछले दो वीक में थोड़ा पॉजिटिविटी दिखी है। अब छोटे टाइम फ्रेम पे चलते हैं, समझते हैं इसको कि क्या चीज़ें रिजॉल्व हो रही है। तो स्टॉप लॉस अगर मैं वीकली की बात करूँ तो स्टॉप लॉस मिल गया। एंट्री के लिए मैं कहूँगा कि मौका टेस्ट का बन गया, थोड़ा सा और पॉजिटिविटी दिखेगी तो और मौका अच्छा हो जाएगा। ये देखिए अब डेली टाइम फ्रेम 262 265 रेंज बहुत इंपॉर्टेंट, और डेली टाइम फ्रेम पे पॉजिटिविटी बरकरार है। ये मान के चलिए डिमांड कैसे बढ़ रही है, पूरी करेक्शन को देखिए अब आप, डिमांड गेटिंग इंक्रीज्ड, ये देखिए धीरे धीरे करके डिमांड बढ़ रही है, और अगर यहीं से ये वापस हो जाता है तो डिमांड और बढ़िया। लेकिन कई लोग कहेंगे यार पुल बैक आ जाए तो और मजा आ जाए, तो पुल बैक भी आगे आने वाले टाइम पे आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि मार्केट भी ऑल टाइम हाई पे है।
मार्केट भी ऑल टाइम हाई पे है तो ये भागेगा, भाग के 280 के लेवल को टच करने की कोशिश करेगा, फिर जब तक मार्केट गिरेगी फिर से ये डाउन आ सकता है, तो आपको फिर से अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। तो कभी भी हो शेयर को आपको पूरी की पूरी तसल्ली से देखिए, उसको समझिए। और इंपॉर्टेंट बात, जैसे मैं अगर वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से सोच रहा हूँ, लंबे टाइम तो मतलब वीकली या फिर मंथली, अगर मैं वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से सोच रहा हूँ कि भैया करेक्शन रिजॉल्व होगा तो मेरे पास स्टॉप लॉस ऑलरेडी तैयार है 230 के आसपास का, 230 का स्टॉप लॉस है। हाँ, 260-65 की एंट्री अगर मेरी बनती है 260, 265 के आसपास की, तो मौका ही मौका मेरे पास। तो इस चीज़ को समझे, बड़ी कैंडल के पास मंथली में डेली तो ये 3 मंथ में ये छोटी छोटी कैंडल्स बनती जा रही है और थोड़ा पॉजिटिविटी आरएसआई पे भी, इवन मंथली में भी देखोगे तो प्राइस जरूर नीचे है, लेकिन आरएसआई पॉजिटिविटी का इशारा कर रहा है, एक अपसाइड कर्व बना के दे रहा है, जो कि बहुत बढ़िया। तो फिलहाल वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को। हमने KNR Construction को देखा यहाँ पे, वीडियो अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। और इस तरीके से टेक्निकल एनालिसिस बेसिक अगर आपको सीखनी होती है तो आप मेंबरशिप भी ज्वाइन कर सकते हो, ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। Thank you, thank you for watching the video.